ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। आज है choti diwali और choti diwali की आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। माता लक्ष्मी आप सभी के घर में हमेशा निवास करें। आज हम बात करेंगे ऐसी कौन सी वो पांच चीज़ें हैं जिसको आपको अपने घर से हटा देनी है, ठीक है। तो कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो पूज्य पंडित जी ने बताई हैं, कुछ चीज़ों को मैंने वास्तु की किताब में देख करके आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। तो बात करते हैं सबसे पहले यहाँ पर आपके सामने स्लीपर है जिसको हम लोग चप्पल बोलते हैं। इसकी जो कुंडी होती है ना, चाहे कोई भी कुंडी हो, तीनों कुंडी में से कोई भी कुंडी अगर टूटी हुई है ना तो आप इस कुंडी को बनवा लें। अगर आपको लगता है कि ये स्लीपर फेंकने लायक है, यूज़ का नहीं है, तो आप उसको फेंक दें। लेकिन अगर आपको लगता है कि नहीं अभी ये चलने लायक है, यूज़ के लायक है, तो आप उसको बनवा करके रख लें और यूज़ करें, ठीक है। ये एक काम आपको कर लेना है कि कोई भी कुंडी टूटी हुई नहीं होनी चाहिए, ठीक है। आगे बढ़ें, दूसरा काम आपके सामने है यहाँ पर घड़ी। जो घड़ी है वो कभी रुकी हुई नहीं होनी चाहिए। आपके घर में अगर कोई भी ऐसी घड़ी है जो रुकी हुई है, ख़राब है, तो उसको आज के आज ही बनवा लीजिए और उसमें सेल डाल लीजिए, क्योंकि रुकी हुई जो घड़ी होती है ना, समय बताती है। सबसे पहली बात तो आप ये जानें कि जो घड़ी होती है समय बताती है, और अगर घड़ी रुकी हुई है तो आपका समय रुक जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा, कोई भी घड़ी रुकी हुई आपके घर में नहीं होनी चाहिए, ठीक है। और अगर बनने लायक है तो आप बनवा लें, वरना अगर आपको लगता है नहीं बन पाएगी तो फेंक दें या फिर किसी कबाड़ी वगैरह को बेच दें। तीसरी चीज़ आपके सामने यहाँ पर दिख रही है जाला। अगर आपके घर में कहीं पर जाला लगा है तो उसको तुरंत साफ कर दिया करिए, ठीक है, क्योंकि माता लक्ष्मी उस घर में कभी प्रवेश नहीं करती जहाँ पर गंदगी होती है, जहाँ पर जाला लगा होता है। बहुत सारे लोग घर की साफ सफाई तो करते हैं, लेकिन खिड़की के ऊपर कहीं लगा है, कहीं अगर किसी के यहाँ जाली लगी हुई है तो उस पर लगा होता है, इसका भी विशेष ध्यान रखिएगा, ठीक है। आगे बढ़ें, चौथी चीज़ बताने जा रहा हूं, लेकिन उससे पहले अगर अभी वीडियो लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए। मेरी आवाज़ आप पहली बार सुन रहे हैं, अचानक से इस वीडियो पे आ गए हैं तो चैनल को subscribe ज़रूर करिए। चौथी चीज़ की हम बात करते हैं, ये है टॉर्च। आपको पता है जो टॉर्च होता है वो रोशनी देने का काम करता है, ठीक है। और जो दीपावली का पर्व है वो भी रोशनी का ही पर्व है। तो अगर आपके घर में कोई भी ऐसा टॉर्च है जो ख़राब पड़ा है, आपको लगता है कि नहीं ये ख़राब हो चुका है, अब ये यूज़ का नहीं है, तो उसको हटा दें। लेकिन आपको लगता है कि नहीं अब ये सही हो सकता है, कुछ पैसे लगा देंगे सही हो जाएगा, तो आप उस टॉर्च को बनवा करके रख लीजिए, क्योंकि दीपावली का पर्व भी रोशनी का है और अगर रोशनी आपके ही घर में नहीं रहेगी तो माता लक्ष्मी का निवास नहीं होगा, ठीक है। पांचवी चीज़ और आखिरी चीज़ की हम बात करते हैं कि हम बात करते हैं ये है रद्दी। अगर आपके घर में कोई भी ऐसा पेपर बहुत इकट्ठे पड़े हुए हैं, आपको लग रहा है कि हमको इसको हटा देना चाहिए, तो आप उसको हटा दें। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो सोचते हैं जब 50 किलो हो जाएगा, 60 किलो हो जाएगा या फिर ज़्यादा मात्रा में हो जाएगा तब हम बेचेंगे। ऐसा मत करिए। आपके घर में कोई भी ऐसा रद्दी का सामान नहीं होना चाहिए, टूटा फूटा कबाड़ नहीं पड़ा होना चाहिए, जिससे माता लक्ष्मी आपके घर में निवास नहीं करेंगी, ठीक है। तो ये पाँच चीज़ें मैंने आपको बताने की कोशिश की है। उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में भी ज़रूर आया होगा। कुछ भी अगर आपको पूछना हो तो नीचे कमेंट में ज़रूर पूछा करिए। मेरी आवाज़ आप पहली बार सुन रहे हैं, आपसे बार बार कहते हैं चैनल को subscribe ज़रूर करिए, वीडियो को पसंद आई है तो लाइक ज़रूर करिए, ठीक है। ओम नमः शिवाय, जय महाकाल।